प्रिय विद्यार्थियों, पिछले वीडियोज में आपने प्रवक्ता पद हेतु आवेदन पत्र, बैंक से ऋण प्राप्त हेतु आवेदन पत्र पढ़ चुके हैं। कक्षा 11 एवं कक्षा 12 सामान्य हिंदी में एक तीसरा प्रश्न आता है, पर्यावरण से संबंधित वैज्ञानिक सोच परक पत्र। इसमें प्रायः अपने नगर या मोहल्ले की सड़कों, नालियों आदि की गंदगी को दूर करने के लिए या पर्यावरण से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई प्रश्न पूछा जाता है। इस संबंध में एक प्रश्न लेते हैं कि अपने मोहल्ले में फैली गंदगी की सफाई कराने हेतु नगर पालिका अध्यक्ष के नाम एक शिकायती पत्र लिखिए। आइए चर्चा करते हैं इस पत्र पर। सबसे पहले सेवा में नगर पालिका अध्यक्ष, नगर पालिका शुक्लागंज उन्नाव। प्रायः सेवा में लिखने के लिए प्रश्न में ही आपको संकेत दिया रहता है कि किसके नाम संबोधित करना है या किसके नाम पत्र लिखना है। कभी-कभी यह स्वास्थ्य अधिकारी के नाम आ जाता है या संबंधित जो भी अधिकारी है उसका संकेत प्रश्न पत्र में दिया रहता है। इसके बाद में विषय, मोहल्ले में व्याप्त गंदगी के संदर्भ में। फिर महोदय, सबने निवेदन है कि हमें दुख के साथ बताना पड़ रहा है कि पिछले कुछ दिनों से हमारे मोहल्ले में, या मोहल्ले के बाद ध्यान दीजिएगा, अपने मोहल्ले का नाम लिखेंगे तो हमारे मोहल्ले में चारों ओर गंदगी का साम्राज्य फैला हुआ है, जिसके कारण हम मोहल्ला वासियों का सांस लेना भी कठिन हो रहा है। मोहल्ले की सड़कों पर जहां तहां गलियों में फेंके गए कूड़े कचरे के ढेरों पर आवारा पशुओं का जमावड़ा लगा रहता है। चारों ओर फैली गंदगी के कारण पूरे मोहल्ले में मक्खियों और मच्छरों का साम्राज्य स्थापित हो गया है, जिनसे विविध प्रकार के संक्रामक रोग फैलने का भय बना रहता है। अतः श्रीमान जी से विनम्र निवेदन है, हमारे मोहल्ले का शीघ्रातिशीघ्र अवलोकन कर साफ सफाई करवाने की कृपा करें, ताकि मोहल्ले वासियों को गंदगी के नारकीय जीवन से छुटकारा मिल सके। दाईं साइड में प्रार्थी या भवदीय।
बाईं साइड में सधन्यवाद, इसके बाद दिनांक। ध्यान रखें कि परीक्षा में आपको भवदीय या प्रार्थी के बाद अपना नाम नहीं लिखना है, आवासा काखागा आदि लिखेंगे। तो ये एक पत्र है, इसको पढ़िए, समझिए और इसी प्रकार के गत वर्षों में पूछे गए जो प्रश्न हैं उनको ध्यान दीजिए। इसी के आधार पर एक प्रारूप मैंने भेजा है, अन्य पत्रों को लिख करके उनका अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।